डियर स्टूडेंट, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं number system. Number system में आपके चार नंबर सिस्टम है, binary number system, octal number system, hexadecimal number system और डेसिमल सिस्टम। इन चारों को देखने वाले हैं। पहला स्टार्ट कर रहे हैं हम binary number system. पहला है आपका binary number system. अगर मेरे साथ साथ आप नोट्स बनाएंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है, ठीक है। तो कौन सा है आपका binary number system. इसका पहला पॉइंट लिखिए, इसका बेस, इसका बेस दो होता है। दूसरा पॉइंट, इसमें, इसमें दो नंबर या ब्रैकेट में कहते हैं न्यूमेरिकल डिजिट, कौन से, जीरो और वन होती है। इसके अलावा कोई भी न, आपके डिजिट नहीं होगी। अगर कहीं भी आपका जीरो और वन है तो वो कौन सा नंबर होगा, सिस्टम होगा, binary number system. और सबसे पहले ध्यान रखना, इससे कैसे पहचानेंगे आप, उसका बेस कितना होगा आपका, टू बेस होगा, ठीक है। अगर एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल देखिए, one zero one zero one, ये सब क्या है आपके। अगर बेस दो है तो कौन सा नंबर सिस्टम है आपका, binary number system. Zero zero one zero, ये इसके एग्जाम्पल है। तो ये कैसा नंबर सिस्टम हुआ आपका, binary number system. हमेशा याद रखना, किससे पहचानेंगे आप, बाइनरी, उसके बेस सर, बेस कितना है, टू। इसके बाद देखते हैं हम octal number system. इसका पहला पॉइंट लिखिए, इसमें या इसका बेस आठ होता है। दूसरा पॉइंट क्या होगा इसका बताओ, इसमें, इसमें maximum digit, maximum digit, maximum digit कितनी होती है आपकी, एट, यानी कि कितनी होंगी, एट, यानी कि zero one two three four five six and seven. Zero two अगर सेवन जिस नंबर में, जिस डिजिट में जीरो टू नंबर सात है वो कैसा होगा आपका, octal number system, ठीक है। अगर कहीं पर भी zero one two three four five seven तक है तो वो कैसा है आपका, digit, digit number, octal number system. इसमें अगर आठ पहुंच गया, नौ पहुंच गया तो ये अलग हो जाएगा दूसरा नंबर सिस्टम। और कैसे पहचानेंगे, दूसरा बेस क्या होगा इसका, इसका बेस आठ होगा। अगर कहीं आठ है तो वो कैसा है आपका, octal number system. अगर इसके एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल क्या होंगे, देखिए वन टू थ्री, अगर बेस आठ है तो कौन सा है आपका, octal number system. Two three seven, octal, या फिर zero one zero one zero octal. देखिए अगर यहाँ देखिए ये कैसे हैं, तीनों एग्जाम्पल octal के हैं। तो ये वाला देखे होगे ये किसमें था, बाइनरी में भी था, मगर यहाँ बेस क्या है एट, तो ये कौन सा Number system हुआ आपका, octal number system. और ये कैसा है, इसमें भी जीरो वन है तो इसका बेस कितना टू, तो ये कैसा Number system हुआ आपका, बाइनरी। यही पहचान रहेगी बेस और को देखकर पहचानना कि octal number system है या फिर binary number system. इसके बाद देखने वाले हैं इसका मान कि बाइनरी में इसका नंबर कितना होगा। एक इसके टेबल और याद रखना कैसे हैं, ये आपके न्यूमेरिक डिजिट है और ये कैसा आपका बाइनरी डिजिट, ठीक है। अगर कहीं जीरो है तो जीरो अगर बाइनरी में देखोगे तो बाइनरी का इसका नंबर कितना मिलेगा, जीरो जीरो, यानी कि एक आपको कोड याद रखना four two one, four two one, ये एक कोड है, आप इसे याद रख लेना, ठीक है। तो अगर जीरो मुझे कहीं टाइप करना होगा तो जीरो के लिए आप क्या करोगे कि इस नंबर को, इस नंबर को तीनों को अगर मैं जीरो की पोजीशन पर रख दूँ, यानी कि स्विच को ऑफ करा दूँ, तो कैसा होगा आपका जीरो, यानी कि जीरो जीरो, ठीक है। यहाँ कैसा मिलेगा आपको जीरो। अगर मान लीजिए मुझे दो टाइप करना हो, आपको कंप्यूटर को बताना हो कि कंप्यूटर के माहे से दो, दो बताइए क्या, क्या होगा इसका, तो दो को क्या करेगा वो कि इन दोनों को तो आपको इनको और इसको तो ऑफ कराएगा और इसे क्या कराएगा, बाइनरी में क्या रहता है हाई कराना, लो और हाई, तो इन दोनों को क्या कराएगा आपका जीरो, तो जीरो वन वन, यानी कि दो, ये वाला जो सेकंड वाला है ये वाला क्या हो जाएगा आपका ऑन हो जाएगा, बाकी के क्या हो जाएंगे ऑफ हो जाएंगे। जैसे आप चार पे बात करनी है तो चार क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ, यहाँ क्या इतना है चार, इन दोनों को अगर ऑफ रख दूं तो कितना मिलेगा आपको, चार प्रिंट होगा, तो कितना होगा वन वन जीरो, यानी कि अब कितना प्रिंट हुआ है आपका चार। अगर मान लीजिए आपको छः प्रिंट करना हो यहाँ से, तो इसके लिए आपको कितना है टेबल में याद करने के लिए चार वन वन जीरो। अगर आपको छः टाइप करना हो तो कितना चार दो एक, अगर चार और एक पाँच मिला, चार और एक मिलाएंगे तो कितना होगा पाँच, और चार और दो मिलाएंगे तो कितना होगा छः। तो ये चार को और दो को क्या कर दो आप ऑन करा दो और इसे क्या करा दो ऑफ। तो आपके लिए ये कितना आसान है ये याद करना, ठीक है। तो ये कैसा आपका octal number system. इसके बाद देखते हैं आप hexa, hexadecimal number system. अगला Number system है हमारा hexadecimal number system. तो इसका पहला पॉइंट क्या होगा कि इसका बेस, इसका बेस सोलह होता है। इसका बेस कैसा होता है आपका सोलह। दूसरा पॉइंट क्या होगा, इसमें, इसमें zero to nine numerical digit, numerical digit, digit and, and और, और A to F alphabet, alphabet अल्फ़ाबेट डिजिट होती हैं। कितनी होती हैं? Zero one two three four five six seven eight and nine. दूसरी A B C D E and F, यानी कितनी होती है? जीरो टू एफ तक डिजिट रहती हैं किसमें? Hexadecimal में। किसमें? और यहाँ से यहाँ तक कितनी रहती है न्यूमेरिकल डिजिट, और ये कितनी रहती है आपकी अल्फ़ाबेट डिजिट। तो यही क्या कहलाता है जिसमें आपकी क्या हो अल्फ़ाबेट डिजिट हो, वो कैसा नंबर होगा आपका Number system hexadecimal. तो इसके अगर एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल कितना होगा, मान लीजिए जीरो वन टू थ्री और सोलह। दूसरा ए बी सी सोलह, ठीक है। तीसरा जीरो वन जीरो सोलह। अब देखिए तीनों क्या है, अगर यहाँ अगर बेस ना बेस अगर भूल जाओ तो आप पहचान ही नहीं सकते कि octal होगा hexadecimal होगा कौन सा, क्योंकि अगर देखिए यहाँ जीरो वन टू थ्री ये बाइनरी इसमें किसमें आता है आपका octal में, octal में कितना रहता है जीरो टू सेवन, तो यहाँ जीरो टू सेवन है नंबर, तो क्या अगर इसे नहीं होगा बेस तो पहचान नहीं पाओगे ना, तो बेस से ही पहचानोगे आप कैसा Number system है आपका, ये hexadecimal Number system, ये कैसा आपका hexadecimal, ये कैसा आपका hexadecimal Number system. तो आपके लिए बेस मेन होने वाला, बेस को ही पहचानिए कि आप कैसा Number system होगा, ठीक है। इसके बाद इसके टेबल देखते हैं। देखिए क्या रहता है आपका जीरो टू एफ तक, तो जीरो टू नाइन कैसी है आपके न्यूमेरिकल डिजिट, और ए टू एफ कैसी है आपकी अल्फ़ाबेट। तो ए पे अगर नंबरिंग करी जाए, नंबरिंग करी जाए तो ए को कितना मिला दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, इतने नंबर इसे मिलने वाले हैं। अगर हम इसका बाइनरी देखें तो बाइनरी क्या होगा, देखिए बाइनरी में आपको ये कोड याद रखना एट फोर टू वन। अगर एट फोर टू ये अगर आपको याद है, वरना तो आपको ये टेबल आपको रटनी पड़ेगी। अगर ये कोड आपको याद है तो आपके लिए बहुत आसानी होने वाली है। अगर देखिए यहाँ कितना है आपको, आपको एट बनाना है, और बाइनरी hexadecimal में कितनी डिजिट होंगी आपकी, देखिए फोर, कितनी डिजिट है आपकी फोर। तो अगर एट बनाना है तो एट अगर इसे ऑन रख दूं बाकी को ऑफ करा दूं तो कितना हो जाएगा आपका एट, यानी कि वन जीरो जीरो जीरो। कितना आसान है ना। अगर मान लीजिए आपको सिक्स से टाइप करना हो तो सिक्स क्या होगा, चार और दो को ऑन रखिए, बाकी को क्या रखाइए आप ऑफ, तो कितना होगा आपका जीरो, इसे फोर को वन और टू को वन, और इसे क्या करना है आपको जीरो, तो क्या मिल गया आपको, क्या मिल गया आपको सिक्स नंबर डिजिट मिल गया। अगर मान लीजिए बी टाइप करना हो तो बी के लिए कितना है ग्यारह Number system है, तो अगर ग्यारह कैसे बनाओगे आप, कैसे देखिए आठ दो दस और एक ग्यारह, यानी कि इसे ऑफ कर दो बाकी को ऑन करा दो, क्या मिलेगा आपको बी। देखिए वन जीरो वन वन, यानी कि आठ और दो दस और एक ग्यारह। अगर मान लीजिए एफ, एफ कितने पर है पंद्रह पर, तो पंद्रह पर क्या करोगे आठ चार बारह दो चौदह और एक पंद्रह, यानी कि तीनों को आपको, चारों को आपको ऑन कराना। तो ये फिल कर सकते हो आप, अ, सब।
ठीक है, देखिए सी, सी कितना होगा आपका बारह, तो बारह कितना होगा आठ और चार बारह, तो यानी कि इसे और चार को ऑन कराओ, बाकी को ऑफ कराओ, तो कितना होगा आपका वन वन जीरो जीरो। ये आपको टेबल या तो याद कर लीजिए, रट लीजिए इस तरीके से, या फिर इस कोड से आप याद कर बना सकते हैं। ठीक है, इसके बाद देखने वाले हैं हम अब इसका decimal number system. दूसरा आपका नंबर सिस्टम है लास्ट, यानी लास्ट बचा है आपका decimal number system. तो इसका पहला पॉइंट क्या होगा, इसका बेस, इसका बेस टेन होता है। ठीक है, पहला पॉइंट क्या होगा, इसका बेस कितना होता है टेन। दूसरा पॉइंट इस, इसमें, इसमें zero to nine maximum digit होते हैं, यानी कि zero one two three four five six seven eight and nine. तो जिसमें जीरो टू नाइन नंबर होंगे वो कौन सा होगा आपका decimal number system. अगर इसके एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल कितना होगा जीरो वन नाइन एट। अगर बेस टेन है तो कैसा नंबर सिस्टम है आपका decimal number system. दूसरा zero one zero zero zero, अगर बेस टेन है तो कैसा आपका decimal number system. अगर डेसिमल बस क्या होगा कि नाइन से नीचे नीचे के नंबर होंगे। दूसरा एट नाइन एट डेसिमल, कैसा होगा डेसिमल। अगर यहाँ सोलह हो जाता, बेस कैसा हो जाता सोलह, तो कौन सा होता आपका hexadecimal number system. ठीक है, दो पॉइंट और इसमें याद रखिए। दो पॉइंट क्या होगा इसमें आपका क्या है most significant digit. Most significant digit क्या होगी, बाईं तरफ की वह संख्या जिसका स्थानीय मान मैक्सिमम होगा, वो क्या कहलाएगी आपकी MSD, MSD most significant digit. और दूसरी लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट कौन, कौन सी होगी, दाईं तरफ जिसका मैक्सिमम मान, जिसका मैक्सिमम मान कम होगा, तो वो कैसी कहलाएगी आपकी लीस्ट डिजिट। ठीक है, बाईं तरफ की वह संख्या जिसका स्थानीय मान, स्थानीय मान कैसा होगा मैक्सिमम होता है, तो कौन सी कहलाती है मोस्ट सिग्निफिकेंट। और दाईं तरफ की वह संख्या जिसका स्थानीय मान सबसे कम होगा वो कैसी कहलाएगी लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट या फिर बिट, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो ये था आपका नंबर सिस्टम का ओवरव्यू। तो इसके बाद हम नंबर सिस्टम का कन्वर्जन देखने वाले हैं कि binary to decimal, decimal to binary, binary to octal, binary to hexadecimal, ये आप कैसे चेंज करने वाले हो। बहुत अच्छी तरीके से आप पढ़ने वाले, बहुत मजा आएगा। ठीक है, आगे देखते हैं हम कन्वर्जन ऑफ नंबर सिस्टम।